लिए चल रही खुदाई के दौरान 1000 साल पुराना शिवलिंग निकाला गया है। साथ ही खुदाई में 11वीं शताब्दी के मंदिर के अवशेष, मंदिर का प्लेटफॉर्म और गणेश प्रतिमा तक निकली है। फिलहाल प्रशासन ने इस शिवलिंग को चादर से ढक दिया है। आगे की खुदाई पुरातत्व विभाग के विशेषज्ञ के मार्गदर्शन में शुरू की जाएगी। उसके बाद शिवलिंग बाहर निकाला जाएगा। बता दें कि महाकालेश्वर मंदिर कैंपस के विस्तारीकरण के लिए चल रही खुदाई के दौरान एक बड़े शिवलिंग का भाग भूगर्भ में दिखाई दिया और जब इसे धीरे धीरे खोदा गया तो शिवलिंग का की पूरी जिलहरी बाहर आ गई है। इसकी सूचना मंदिर प्रशासन के अधिकारियों को मिली तो उन्होंने खुदाई वाले स्थान पर पहुंचकर फिलहाल शिवलिंग को चादर से ढक दिया है। इसकी जानकारी पुरातत्व विभाग के शोध अधिकारी दुर्गेंद्र सिंह जोधा को दी गई। इस स्थान पर अब आगे पुरातत्व विभाग के विशेषज्ञ के मार्गदर्शन में खुदाई कर शिवलिंग निकाली जाएगी। और संतोष कृष्णानी अधिक जानकारी के साथ लाइव जुड़ गए हैं। संतोष, आपसे जानना चाहेंगे, महाकाल के दरबार में एक और शिवलिंग बरामद हुई है, एक बड़ी खबर है। हालाँकि अब आगे की कार्रवाई विशेषज्ञों के मार्गदर्शन में ही की जाएगी, लेकिन कैसे देखते हैं इस पूरे घटनाक्रम को?
मंदिर के जो विस्तारीकरण की जो योजना है वो मंदिर के फ्रंट की साइड पूरे खुदाई चल रही है। खुदाई में कई ऐसे पुराने अवशेष मिले हैं जो लगातार खुदाई के दौरान मिलते रहे हैं। कई कई बार इसमें गणेश की प्रतिमाएँ निकली हैं, सती की मूर्ति निकली है, नंदी मिले हैं और खास बात यह कि एक प्लेटफॉर्म भी मिला था जिसको न, पुरातत्व विभाग के नेतृत्व में ही यहाँ देखा और परखा जा रहा है।
हम्म।
उसमें कई ऐसे अवशेष मिले थे जो लगातार खुदाई के दौरान मिलते आए हैं और इसमें जो उज्जैन के संत समाज है, उन्होंने संत समाज ने आवाज भी उठाई थी कि जो भी अवशेष यहाँ पुरातत्व विभाग के मिल रहे हैं उसको सजोया जाए, उसको म्यूजियम में रखा जाए। उसके बाद से लगातार पुरातत्व विभाग की उज्जैन की टीम और Bhopal की टीम यहाँ निरीक्षण करने आती है समय समय पर। जैसे जैसे खुदाई में अवशेष मिलते हैं तब पुरातत्व विभाग की टीम आकर यहाँ निरीक्षण करती है और जो भी यहाँ से अवशेष मिलते हैं उसको निगरानी में रखा जाता है। और खास बात यह कि दो तीन दिन पहले जब इस परिसर में वापस से खुदाई प्रारंभ की तो ये स्थान हम आपको बता रहे हैं जहाँ एक जलाधारी जो शिवलिंग के रूप में पूरे यहाँ से खुदाई के दौरान निकले हैं, लेकिन पुरातत्व विभाग की टीम यहाँ बारिश के कारण नहीं आ पाई थी, तो उसको मंदिर प्रशासक और मंदिर के सहायक जो प्रशासक है मूलचंद जूनवाल, उनके नेतृत्व में खुदाई को वापस यहाँ रोका गया।
जी।
रोकने के बाद उसको एक टीन के शेड्स के माध्यम से उसको ढक दिया गया, क्योंकि बारिश का मौसम है और यहाँ बड़ी मात्रा में जेसीबी और मजदूर काम करते हैं तो कहीं ना कहीं ये धस नहीं जाए, इसके कारण उसको अभी बंद कर दिया गया है।
हम्म।
और पुरातत्व विभाग की टीम आएगी, उसके बाद इसका निरीक्षण होगा, उसको परखा जाएगा कि आखिर ये कितने वर्ष पुराना जलाधारी शिवलिंग है। उसके बाद ही हम इसमें बता पाएंगे कितने वर्षों पुराना है। कहीं ना कहीं इस प्रकार जो एक जो अवशेष मिलने का आंकड़ा है, लगातार इसमें बड़ी-बड़ी मात्राओं में प्रतिमाएं भी निकलती हैं, अवशेष भी निकलते हैं, पिलरों के जैसे माध्यम से जो दीवार रहती है वो भी निकलते हैं। और खास बात यह है कि जैसे ही इस खबर की पूरी महाकाल के भक्तों को मिलती है तो महाकाल के भक्त भी यहाँ दर्शन करने पहुंच जाते हैं। हम आपको दिखाना चाहते हैं, महिलाएं भी जो डेली बाबा महाकाल के दरबार में आती हैं वो दर्शन करने पहुंचती हैं।
जी।
जैसे ही इन्होंने इस खबर की भी जानकारी इनको लगी तो बाबा महाकाल के साथ ये जलाधारी का भी दर्शन करने आई हैं। हाँ, हम आपसे जानना चाहेंगे, आप डेली बाबा महाकाल के दर्शन करने आती हैं, कैसी इसकी जानकारी लगी?
हमने पेपर पढ़ा तो हमको पता चला कि एक शिवलिंग बड़ा निकला है खुदाई में तो हमने कहा हम भी दर्शन कर आए पर वहाँ तो एक पतरे से ढके हुए हैं दर्शन नहीं हुए हमारे।
इनके दर्शन तो नहीं हो पाए, लेकिन इस जगह पर यहाँ आकर इन्होंने देखा तो इनको वाकई में यहाँ का जो नजारा है, पुरातत्व विभाग के अवशेष तो मिले हैं, तो कहीं ना कहीं इन्होंने वहीं से हाथ जोड़े हैं। और भी यहाँ श्रद्धालु हैं, आपने भी यहाँ क्या देखा है?
अ, मैं रोजाना दर्शन करने आता हूँ, दस साल हो गए मेरे को। मीडिया के माध्यम से मुझे जानकारी लगी थी कि शिवलिंग निकली है, तो मैंने सोचा इसके दर्शन लाभ उठाया जाए। सावन में और इससे ज़्यादा महत्व की बात नहीं हो सकती। बाकी मैं आया हूँ दो तीन दिन से कंटिन्यू आ रहा हूँ, बाकी इसके दर्शन नहीं हो रहे हैं क्योंकि यहाँ ना काम चल रहा है ना कोई अधिकारी अभी मिल रहे हैं यहाँ पर जो अपने को दर्शन करा सके।
बिल्कुल, इनका यही कहना है कि हमारी बाबा महाकाल के प्रति आस्था है, क्योंकि महाकाल की नगरी है, देवों के देव महादेव की नगरी है, क्योंकि इस नगरी को।
बिल्कुल। बिल्कुल। आ, बिल्कुल संतोष जिस तरह से बता रहे हैं कि देवों के देव महाकाल की नगरी है और वहां पर पुरातत्व अवशेष निकले हैं। बहुत शुक्रिया संतोष तमाम जानकारी साझा करने के लिए। तो अब ये बहुत दिलचस्प हो जाता है जहां पुराने जमाने के कुछ अवशेष निकले हैं, गणेश प्रतिमा तक यहां से निकाली गई है और अब एक शिवलिंग निकली है यहां से, तो निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि हमारे पूर्वजों ने यहाँ पर एक मंदिर स्थापित किया था। हालांकि देखना होगा शोध में क्या कुछ निकलकर सामने आता है।